Total maximum marks का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। टोटल का मतलब होता है कुल, यानी कि सभी को जोड़कर, मैक्सिमम मतलब कि अधिकतम या अधिक से अधिक, और मार्क्स जो है वो अंकों को कहा जाता है। तो मान लीजिए आप किसी क्लास में आठ एग्ज़ाम्स देते हैं और आठों एग्ज़ाम जो है वो सौ सौ नंबर के हैं, तो आपका Total maximum marks जो है वो आठ सौ होगा। और आठ सौ में से मान लीजिए आपके सेवन फिफ्टी आए हैं, तो वो आपकी जो नंबर हैं, जो मार्क्स हैं वो आपने लिए हैं, लेकिन जो मैक्सिमम Total maximum marks थे वो आठ सौ रहेंगे। यानी कि सभी एग्ज़ाम्स के या सभी सब्जेक्ट्स के जो ज़्यादा से ज़्यादा को जोड़कर जो मैक्सिमम जितने आ सकते हैं या जितने मार्क्स का पेपर होता है उसको Total maximum marks कहा जाता है।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।